हेलो बच्चों, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, हमारे ग्यारहवीं क्लास का चैप्टर नंबर सिक्स चल रहा था और भारतीय अर्थव्यवस्था में हम लोग ग्रामीण विकास की बात कर रहे थे कि आपका विलेज डेवलपमेंट क्या होता है। तो हम विलेज आपका डेवलपमेंट में हम साख एवं विपणन के बारे में पढ़ रहे थे और जो हमारा लास्ट लेक्चर हुआ था उस लास्ट लेक्चर के अंतर्गत हमने विपणन को देखा था कि जो आपकी बाजार व्यवस्था है वो किस प्रकार की है, कैसी व्यवस्था है, हम उसको जानने की आपका कोशिश कर रहे थे। और बच्चों, ग्राम विकास के लिए जो आपका विपणन है वो क्यों जरूरी है, जो आपकी बाजार व्यवस्था है क्या जरूरी है, हम इस चैप्टर के माध्यम से पढ़ेंगे और आपका समझेंगे और साथ में देखेंगे ऐसे कौन से पहलू हैं जो ग्रामीण विकास को विकसित करने में विपणन में बड़े सहायक होते हैं और किन किन कारणों की वजह से आपका जो हमारा बाजार है आपका विकसित हो रहा है या विकसित नहीं हो पाया है, हम सब उन कारणों को भी पढ़ेंगे अपने इस चैप्टर में। तो जितने भी सभी मेरे बच्चे हैं वो कृपया अपनी किताब कॉपी पेंसिल लेकर आ जाइए अपनी टीवी स्क्रीन की तरफ, बैठिए, ध्यान दीजिए पूरे चैप्टर को। और हमारा जो चैप्टर शुरू हुआ था ग्रामीण विकास, तो हम उसमें पढ़ रहे थे आपका कृषि विपणन व्यवस्था हम लोग पढ़ेंगे कि आखिर में जो हमारा कृषि की बाजार व्यवस्था है उसके बारे में हम लोग आपका देखेंगे। तो बच्चों, इसमें कुछ थोड़ा सा मैं आपका पढ़ा चुका था, लेकिन फिर आज मैं दोबारा से आपका शुरू करूंगा, उससे आगे वहां से कंटिन्यू करेंगे स्टार्टिंग से ही, ताकि और अच्छा हम लोग इस चीज को समझें। तो सभी बच्चे ध्यान दीजिए डिजिटल बोर्ड की तरफ। हमारा टॉपिक जो आपका शुरू हो गया था और इस टॉपिक के माध्यम से हम लोग आपका ये देखेंगे जो हमारा कृषि विपणन व्यवस्था है वो क्या है, हम इसको जानने की कोशिश करेंगे। क्लियर हो गया? सभी बच्चे ध्यान दीजिए। कभी आपने सोचा है कि हम जो अनाज, फल, सब्जी आदि रोज खाते हैं वे देश के अलग अलग क्षेत्रों से किसी प्रकार नियमित रूप से हम तक पहुंचते हैं? बिल्कुल सही बात है। इन्होंने हमें हम तक पहुंचाने का माध्यम क्या है बच्चों? बाजार व्यवस्था है। यानी कि जो हमें फल, सब्जी, आपकी चीजें हमें मिलती है, अनाज वगैरह, वो किस माध्यम से प्राप्त होती है बच्चों? हमें बाजार के माध्यम से हमके प्राप्त होती है। क्लियर है? कृषि विपणन वह वह प्रक्रिया है जिससे देश भर में उत्पादित कृषि उत्पादों का संग्रहण, भंडारण, प्रसंस्करण, परिवहन, पैकेजिंग, वर्गीकरण और वितरण किया जाता है। अब देखिए, हम बाजार की बात कर रहे हैं। अब बाजार में क्या होता है, आपकी खाद्य उत्पाद आते हैं, आपके खाद्य पदार्थ आते हैं, उनका क्या होता है, संग्रहण का मतलब है बच्चों उनको प्रिजर्वेशन किया जाता है, उनको रखा जाता है, इकट्ठा करा जाता है, फिर उनका भंडारण, उनको प्रिजर्व करते हैं, इकट्ठा करते हैं, उनको प्रिजर्व करते हैं, फिर उनकी क्या होती है, आपका प्रोसेसिंग होती है, उनका प्रसंस्करण होता है, फिर आपका परिवहन के माध्यम से एक स्थान से दूसरे पहुंचाया जाता है। फिर क्या होता है, पैकेजिंग भी होती है, किसी को पैकेट बंद करके भेजते हैं, किसी को लॉट में भेजा जाता है। फिर उनका हम लोग अपना क्लासिफिकेशन करते हैं और फिर उनका जिन क्षेत्रों में उनको भेजना है हम उनका वितरण करते हैं। इस इस प्रक्रिया के माध्यम से हमको क्या होता है बच्चों, हमको चीजें प्राप्त होती हैं, चाहे हमको अनाज मिले, हमको फल मिले, हमको सब्जी मिले। अब आप देखिए, अगर आप देखेंगे, अगर उत्तराखंड में आपका केला आ रहा है तो केला आपके केरल से, आपके तमिलनाडु से अगर उत्तराखंड तक आपका पहुंचता है तो ये सारे ऐसे स्टेप हैं जिनके माध्यम से क्या होता है, हम तक केला पहुंचता है। जैसे आपका, आप केरला के अंदर सारा केला इकट्ठा होगा, उसका फिर क्या होगा, आपका भंडारण होगा, उसका प्रोसेसिंग होगा, फिर उसको ट्रांसपोर्टेशन करा जाएगा, फिर उसको पैकिंग होगी और पैकिंग के माध्यम से फिर उसका अपना क्लासिफिकेशन होगा कि इतना केला वहां जाएगा, ये वहां जाएगा, और फाइनल रूप तक हमको चीजें हम तक मिलती हैं। हम इसको यहाँ तक बच्चों पिछले लेक्चर में आपका पढ़ चुके थे। अब इससे देखते हैं। देखिए, स्वतंत्रता पूर्व व्यापारियों को अपना उत्पादन बेचते समय किसानों को तोल में हेराफेरी तथा खातों में गड़बड़ी का सामना करना पड़ता था। अब देखिए होता था क्या कि आजादी से जो आपके पहले का समय था, आपने देखा होगा, आपको पिक्चर के माध्यम से, आपकी कहानियों के माध्यम से ये चीज आपने सुनी होंगी, आपने देखी भी होंगी फिल्म वगैरह में। उसमें क्या करते थे, जो आपके व्यापारी होते थे वो किसान से नाप तोल में बहुत ज्यादा आपका गड़बड़ी करते थे। जैसे वो क्या करते थे कि आपका जो उनकी कुछ भी सामान होता था उसमें हमेशा किसान को लॉस कर दिया करते थे और अपना प्रॉफिट, जैसे माप तोल करते थे, अगर किसान को कुछ आ, आपका देना है तो एक किलो की जगह वो आपको 800 ग्राम देते थे, 900 ग्राम देते थे, क्लियर हो गया। या फिर जो पैसे थे उनमें गड़बड़ी कर दिया करते थे और अल्टीमेटली जो उन्हें लाभ मिलता था वो सारा लाभ उन्हीं को, जो आपके व्यापारी हैं उन्हीं को वो लाभ आपका मिल जाता था। क्लियर है। प्राय जो हमारे किसानों को बाजार में प्रचलित भाव का पता नहीं होता था। अब देखिए जो हमारे किसान थे, अब उन्हें बेचारों को रेट के बारे में पता नहीं कि आखिर में जो आपका रेट है इस फसल का आपका कितना है। वो क्या करते थे, अपने कम दामों पर, अपने गांव के स्तर पर, या अपनी जब उनको पैसे की आवश्यकता होती थी वो उनकर उसी स्थान पर अपना उस चीज को आपका निकाल दिया करते थे। क्लियर है बच्चों? तो उन्हें क्या नहीं पता था कि जो आपके बाजार में जो आपके प्रचलित भाव हैं उनका उन्हें पता नहीं होता था और उन्हें अपना माल बहुत कम कीमत पर बेचना पड़ता था। अब क्या करते थे कि वो जो उनका अपना सामान है, अपना माल है, उसको क्या करते थे, बहुत कम कीमत पर आपका बेचते थे।
उनके पास अपना माल रखने के लिए अच्छे भंडारण सुविधा नहीं थी और वो क्या नहीं कर सकते थे बच्चों, वो अपना माल आपका उनको प्रिजर्व भी नहीं कर सकते थे, उनको इकट्ठा नहीं कर सकते थे। अतः वे अच्छे दाम मिलने तक माल की बिक्री को स्थगित नहीं रख पाते थे। यानी कि अगर कोई आपकी फसल है इस टाइम किसान के पास, जैसे मान लीजिए अब उसके पास क्या है, आपका इस टाइम कोई फसल है, फसल उसके सामने मिल के आई, तो वो उसको अगर प्रिजर्व नहीं कर पाएगा, अगर अगर उसके पास क्या होगा, आपका प्रिजर्वेशन नहीं है, उसको भंडारण नहीं कर पा रहा है, उसको लंबे समय तक नहीं रख पाएगा, तो वो जानता है कि ये फसल खराब हो जाएगी, तो वो क्या करता है, आज की तारीख में रेट कैसे होते हैं, कम होते हैं, तो वो क्या करता है, उस फसल को, अपनी फसल को कम दाम में बेच देता है। क्लियर हो गया? क्यों बेच देता है? क्योंकि उसके पास उसके भंडारण की अच्छी सुविधा नहीं है, वो उसको भंडारण नहीं कर सकता। अगर वो भंडारण उसको करता भी है तो उसकी तत्कालिक जो आवश्यकता है कुछ ऐसी होती है, फिर वो उनको ये खतरा लगा रहता है कि अगर मैंने इसको नहीं बेचा तो मेरा जो अनाज है या मेरी फसल है ये आपका सड़ गल सकती है। तो इसके माध्यम से वो क्या करता है, बहुत जल्दी अपनी चीजों को बेच देता है। क्या आप जानते हैं कि आज भी 10% से अधिक कृषि उत्पादन भंडार सुविधाओं के अभाव के कारण क्षतिग्रस्त हो रहा है। अब देखिए कितना बच्चों, 10% से अधिक क्या है आपका कृषि उत्पादन भंडार, यानी कि ऐसा जो आपका कृषि की चीजें उत्पादन हो रही है उनका भंडार कैसा है बच्चों, 10% क्या हो रहा है, क्षतिग्रस्त हो रहा है। इसलिए सरकार को निजी व्यापारी को नियंत्रित करने के लिए बाजार में हस्तक्षेप हस्तक्षेप करने को बाध्य होना पड़ा है। क्या होना पड़ा है? बाध्य। कि अब भी क्या हो रहा है, 10% से ज्यादा जो हमारा, हम लोग जिसको आपका प्रिजर्व कर रहे हैं, उस प्रिजर्वेशन में क्या हो रहा है आपका, खराब हो रहा है, क्षतिग्रस्त हो रहा है। तो इसलिए क्या कर रही है सरकार, जो आपके निजी व्यापारी हैं उनको क्या कर रही है, उनके नियंत्रण के क्या कर रही है, अब उनका इंटरफेयर करने के लिए बाध्य होना पड़ रहा है कि अब ये आएंगे, इंटरफेयर इनका होगा, अब प्राइवेट लोग वो चीजों को आपका खरीदेंगे तो क्या होगा, कम से कम जो चीज वेस्ट हो रही है वो वेस्ट तो नहीं, क्षतिग्रस्त तो नहीं होगी, आपका वेस्ट तो नहीं होगी, कहीं ना कहीं उसको हम प्रयोग कर सकते हैं। ऐसी चीजें के रूप में ये चीज हो रही है। और यही कारण है कि जो हमारी बाजार है उस बाजार में जो आपके निजी जो आपके व्यापारी हैं उनका हस्तक्षेप बढ़ रहा है या होने के लिए हम लोग क्या है आपका मजबूर हैं उनका हस्तक्षेप करने के लिए। आप देखते हैं, आइए हम समझते हैं इससे आगे। हम कृषि विपणन के विभिन्न पहलुओं को सुधारने के लिए किए गए चार उपाय को विस्तार पूर्वक समझने का प्रयास करेंगे। अब कह रहा है कि जो हमारे कृषि विपणन है, जो हमारा कृषि का बाजार है, उस कृषि के बाजार के अंतर्गत जो आपके जिन पहलुओं पर सुधार हुआ है उनके चार प्रमुख जो उपाय हैं, क्या है बच्चों? चार प्रमुख उपाय, उनको हम समझने का प्रयास करेंगे। क्या करेंगे? उनको समझने का प्रयास करेंगे। पहला कदम, व्यवस्थित एवं पारदर्शिता विपणन की दशाओं को, कि हम देखेंगे कि आखिर में उसमें कितनी व्यवस्थित व्यवस्थित है और कैसा पारदर्शी है, कैसी जो पारदर्शी विपणन व्यवस्था है, इन दशाओं को हम लोग आपका देखेंगे। अब देखिए बच्चों, हमारे सामने क्या है, एक चित्रण दिया गया है, इसमें लिखा है नियमित अनाज मंडियां किसान और उपभोक्ताओं को लाभ पहुंचाती हैं। अब देखिए, जो हमारी आपकी मंडियां हैं, यानी कि जिनके माध्यम से आपका ऐसा स्थान, जो कोई किसान अपनी फसल जिस स्थान पर बेचता है या सरकार या कोई निजी व्यापारी उस फसल को उस स्थान से खरीदते हैं, हम उसको क्या बोलते हैं आपके बच्चों? मंडी कहते हैं। बच्चों कैसी होती है मंडी? हर शहर में होती है, हर आपका कस्बे में होती है, चाहे कहीं छोटी हो कहीं बड़ी हो, जहाँ अनाज की क्रय बिक्री होती है, तो हम क्या बोलते हैं उनको बच्चों? मंडी बोलते हैं। और मंडी क्या होता है? आपका किसान और उपभोक्ताओं को दोनों को क्या करती है बच्चों? आपका लाभ पहुंचाती है। क्या करती हैं? लाभ पहुंचाती हैं। तो एक चित्रण हमें दिखाई दे रहा है कि बहुत सारे अनाज की बोरियां हैं, कुछ लोग खड़े हैं, कुछ ढेर लग रखे हैं आपके अनार के और इसके अनाज के। तो ये सब क्या है बच्चों? ये हमें मंडी की एक छाया चित्रण दिखा रहा है कि जो मंडी है उसकी ये हमें आपकी चीजें हमें आपका दिखा रहा है। अब देखिए आगे देखते हैं, का निर्माण करने के लिए बाजार का नियमन करना करना था। अब देखिए, अगर आपको पारदर्शिता लानी है, उसको चीजों को व्यवस्थित करनी है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? जो हमारा बाजार है उसका नियमन करण करना पड़ेगा, यानी कि जो उसके नियम है उनको बनाना पड़ेगा बाजार का। हम देखते हैं कि आखिर में उन्होंने किस प्रकार के अपने नियम बनाए हैं, अपनी चीजें बनाई हैं, उनको देखते हैं। देखिए, इस नीति से बहुत दूर तक कृषक और उपभोक्ता दोनों ही वर्ग लाभान्वित हुए हैं। कह रहे कि हमने क्या करा है कि जो हमने पारदर्शिता लाई है अपनी चीजों में, कैसे लाई है? अपनी ट्रांसपेरेंसी लाई है और साथ में हमने व्यवस्थित किया है, हमने मैनेजमेंट किया है। तो इस ट्रांसपेरेंसी से और मैनेजमेंट से क्या हुआ है, जो आपके किसान हैं और जो उपभोक्ता हैं उन दोनों को लाभ क्या हुआ है, लाभान्वित हुए हैं बहुत दूर तक। यानी कि बहुत दूर तक क्या हुआ, जो आप कृषक हैं और जो उपभोक्ता हैं उन दोनों वर्गों को क्या हुआ है, आपका लाभ हुआ है। हालांकि लगभग सत्ताईस हजार ग्रामीण क्षेत्रों में अनियमित मंडियों को, को विकसित करने जाने की आवश्यकता है। आप देखिए, कह रहा है कि जो आपके हैं सत्ताईस हजार जो आपके ग्रामीण क्षेत्र हैं उनमें क्या है, अनियमित मंडियों को विकसित किए जाने की आवश्यकता है। यानी कि सत्ताईस हजार आपके ऐसे ग्राम हैं जिनमें आपको मंडियों को विकसित करना है तथा ग्रामीण क्षेत्रों की मंडियों की वास्तविकता क्षमताओं का लाभ उठा पाना संभव हो। और कह रहा है कि जो आपके ग्राम क्षेत्र की जो आपकी मंडियां हैं कि जो मंडियां हैं उन मंडियों का वास्तविक रूप से हमें क्या उठाना है बच्चों, लाभ उठा पाना संभव होगा। कि अगर हम उनको सब मंडियों का हमें लाभ उठाना है तो उनकी क्षमताओं को हम जांच लेंगे, फिर क्या होगा हमें, उससे हमें प्रॉफिट होगा। क्लियर हो गया? आगे देखते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण उपाय सड़कों, रेल मार्गों, भंडार गृहों, गोदामों, शीतगृहों और प्रसंस्करण इकाइयों के रूप में भौतिक आधारित संरचना का प्रावधान किया जाना है। अब देखिए वो क्या कह रहे हैं कि अगर आपको ये सब चीज करनी है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों। देखिए अगर हमें इनका लाभ उठाना है तो सबसे पहले हमें सड़क सुविधा अच्छी करनी पड़ेगी ताकि ट्रांसपोर्टेशन अच्छा हो। अगर सड़क अच्छी रहेंगी तो माल एक स्थान से दूसरे स्थान तक बहुत आसानी से आपका जा सकता है। जो आपके रेल मार्ग हैं उनका हमें विकास करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बच्चों अगर हम कोई सामान आपका ट्रक ट्रैक्टर के माध्यम से ले जाते हैं तो उसकी जो कॉस्ट है, जो उसकी लागत है, बहुत ज्यादा हो जाती है। अगर हम उसको रेल में लेके जाएंगे तो उसकी जो उसकी कॉस्ट है वो सब कुछ कम हो जाती है। भंडार गृहों को, यानी कि हमें ऐसे बड़े भंडार गृह बनाने हैं जिनमें हम बहुत सारा अपना अनाज, फल, सब्जी को इकट्ठा कर सकें। हमें गोदाम बनाने हैं। शीत गृह मतलब ऐसे कोल्ड स्टोरेज बनाने हैं जहां हम अपनी फसल को बहुत लंबे समय तक प्रिजर्व कर सकें। प्रसंस्करण इकाइयों के रूप में भौतिक आधारित संरचनाओं का प्रावधान किया जाना है, यानी कि हमें ऐसी प्रोसेसिंग यूनिट्स लगानी है जिनसे क्या हो, जिनकी जिनकी हमें जरूरत है और हमें ऐसी चीजों को हमें आपका डेवलप करना है या उन प्रोसेस को हमें काम करना है। क्लियर है? देखिए अगर हम लोग क्या कर दें, हम सड़क अच्छी सुविधा कर दें, रेल आपका परिवहन, आपका शीतल घेरा, जितनी चीजें दी हैं, अगर हम इनको सबको अच्छा कर दें बच्चों, तो अच्छा करने से क्या होगा कि जो हमारी हम वास्तविकता जो बात करते हैं कि हमारी मंडियों की क्षमता इस प्रकार होनी चाहिए, या जो हमारी ग्रामीण क्षेत्र की जो मंडियां हैं उनका लाभ हमें प्रत्यक्ष रूप से मिल सकता है या उनका हम लाभ उठा सकते हैं। क्लियर हो गया? लेकिन उसके लिए ये सब चीज हमें आपकी विकसित करने पड़ेंगे, तभी हम जिस क्षमता की बात करते हैं और जिस क्षमता से लाभ लेने की बात करते हैं वो हमें आपका प्राप्त होगा। क्लियर है बच्चों? किंतु अभी तक वर्तमान आधारित सुविधाएं बढ़ती मांग को देखते हुए नितांत अपर्याप्त सिद्ध हुई हैं। कह रहे जिस प्रकार जो हमारी वर्तमान की जो आपकी चीजें हैं और उन चीजों से जो हमारी मांग बढ़ रही है, उन बढ़ती मांग को देखते हुए तो यही सिद्ध हो रहा है कि वो अभी तक क्या है, अपर्याप्त हैं। यानी कि जितनी की हमें आवश्यकता है किनकी, बढ़ती हुई मांग की, वो चीज हमें उतनी प्राप्त नहीं हो रही है, वो उतनी हमें नहीं मिल रही है। ये सारी आपकी आपकी चीजें हैं। क्लियर हो गया? आगे देखते हैं।
जिन्हें सुधारने की आवश्यक है। और क्या कह रहे हैं, जिन्हें सुधारने की क्या है बच्चों, आवश्यकता है। क्लियर है? सरकार के तीसरे उपाय में सरकारी विपणन द्वारा किसानों को अपने उत्पाद का उचित मूल्य सुलभ करना। अब देखिए तीसरा काम क्या है, तीसरा उपाय क्या है, जो आपके सरकारी विपणन है, यानी कि जो आपके सरकारी बाजार हैं, उनके द्वारा क्या हो, जो आपके किसान हैं, किसानों को अपने उत्पादों का उचित मूल्य सुलभ कराना, यानी कि सरकारी मंडियों में आपके किसानों के जो चीज है या जो, जो वस्तु है, उत्पादन है, उनका क्या मिले, उन्हें सही रेट प्राप्त कराएं, उनको उपलब्ध कराएं। ये भी एक उनका बच्चों क्या है, एक उनका अपना कार्य है। ठीक है, आगे देखते हैं। गुजरात तथा देश के अन्य कई भागों में दुग्ध उत्पादन सहकारी समितियों के, के ग्रामीण आंचलों के सामाजिक तथा आर्थिक परिदृश्य का कायाकल्प कर दिया है। कह रहे कि अगर आप गुजरात की बात करें बच्चों, देखिए इसमें दिया है कि गुजरात और अन्य कई ऐसे राज्य हैं। कैसे बच्चों, गुजरात अन्य के राज्य, इन्होंने क्या करा है, दूध उत्पादक में क्या करा है, सरकारी समिति बनाई है। किसने बच्चों, दूध उत्पादन में क्या बनाई है आपकी, सरकारी समितियाँ बनाई हैं। और इन सरकारी समितियों में क्या करा है, ग्रामीण आंचलों के सामाजिक तथा आर्थिक परिदृश्य की कायाकल्प कर दी है। यानी कि उन लोगों ने अपने ग्रामीण स्तर पर क्या करा है, सरकारी सहकारी अपनी समितियाँ बना के और दूध उत्पादन को, दूध जो आपका प्रोडक्शन है, मिल्क प्रोडक्शन को आपको बढ़ावा दिया है। जिससे क्या हुआ है, आपका सामाजिक, आपका सोशल और इकोनॉमिकल जो आपका इन्वायरमेंट है उसका क्या हुआ है, आपका चेंज हुआ है, पूरा कायाकल्प हुई है। क्लियर हो गया। किंतु अभी भी कुछ स्थानों पर सहकारी आंदोलन आंदोलनों में, में कुछ कमियाँ दिखाई देती हैं। कह रहे हैं कि अब भी कुछ स्थान ऐसे हैं जहाँ पर क्या है बच्चों, आपका जो सरकारी जो सहकारिता जो आंदोलन है उनमें हमें कुछ कमी दिखाई देती है। यानी कि जिन हिसाब से सहकारी आंदोलन में हमें आपका लाभ दिखना चाहिए था वो लाभ हमें नहीं दिखाई देता है। क्लियर हो गया, क्या दिखाई देता है, उनमें वो चीजें नहीं दिखाई देती, उनमें अभी कुछ तो आपकी कमियाँ बरकरार हैं। इनके कारण हैं, कह रहे कि ऐसी चीजें हैं क्या इनके वो कह रहे हैं इनके कुछ कारण हैं, कौन कौन के से आपका कारण है, हम इन कारणों की अपनी चर्चा करते हैं, देखते हैं। इनका कारण है सभी कृषकों की सहकारिताओं में शामिल नहीं कर पाना। आप देखिए कह रहे कि जो हमारे सहकारिता जो आंदोलन है वो आपके नहीं उभर पाए हैं। जैसे कि हम गुजरात में देख रहे हैं कि गुजरात में सहकारी समिति बनी और उन सहकारी समिति ने क्या करा, वहाँ के जो ग्रामीण क्षेत्र है उस ग्रामीण क्षेत्र में आपका सामाजिक और आर्थिक बहुत बड़ा चेंजेस के रूप में हमें दिखाई दिया, बहुत बड़ा चेंजेस के रूप में हमें मिला।
जबकि अन्य ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ सहकारिता आंदोलन होना चाहिए था, हमें वो सहकारिता आंदोलन हमें देखने के लिए नहीं मिला। उसके लिए कह रहा है कि अगर उसके लिए कुछ कारण है, इन कारणों में तो हम देख रहे हैं कि उन कारणों में जो आपके कृषक लोग हैं, जो आपके किसान हैं, वो सहकारिताओं में शामिल नहीं नहीं कर पाना, यानी कि जितनी जितने लोग सहकारी समिति में जुड़ते वो इतने लोग शामिल नहीं हो पाए हैं। विपणन तथा प्रसंस्करण सहकारी समिति के बीच संबंध सूत्रों का नहीं होना और अकुशल वित्तीय प्रबंधन। अब देखिए, कह रहे हैं इन चीजों में क्या है कि जो आपका बाजार है, आपका विपणन है, आपका प्रसंस्करण, आपकी प्रोसेसिंग जो है, उसमें जो सहकारी समितियाँ हैं उनके बीच क्या नहीं है, उनके संबंधों में आपका सूत्र, सूत्रों में नहीं होना, यानी कि एक साथ उन संबंधों में सूत्र नहीं है, एक साथ नहीं चल पा रहे हैं। और क्या है, अकुशल वित्तीय प्रबंधन, यानी कि अच्छा फाइनेंस मैनेजमेंट ना होने की वजह से भी ये सारी चीजें हम लोग आपका, आपका देख रहे हैं। तो हमने तीसरी यूनिट में भी आपकी देखा, जो हम चार चीज पढ़ रहे थे, चाहे ऊपर की हम समीक्षा कर रहे थे, उसमें हमने देखा कि किस प्रकार सहकारी समिति आपकी बदलाव ला रही हैं, और उन बदलाव में हमने दूध के माध्यम से गुजरात तथा अन्य क्षेत्रों को देखा देश के, और कुछ हमने उसकी कमी देखी कि आखिर में अब भी ऐसी चीजें हैं कि सरकारी समिति तरफ जो आपके कृषक हैं वो उनमें अभी तक शामिल नहीं हुए हैं, और शामिल नहीं होने की वजह से क्या हुआ है कि जो आपका विपणन और आपका जो प्रोसेसिंग के बीच जो आपसी सूत्र संबंध थे वो अभी इतने अच्छे नहीं हैं, और साथ में जो अकुशल आपका फाइनेंस जो आपका मैनेजमेंट है वो भी अच्छा नहीं है। तो ये सब ऐसी चीजें हैं जिसके माध्यम से ये चीज हमें आपकी दिखाई दी। अब देखते हैं चौथा उपाय। चौथा उपाय के अंतर्गत नीतिगत, अब देखिए चौथा उपाय में हम लोग क्या देख रहे हैं कि नीतिगत संसाधन जैसे क कृषि उत्पादकों के लिए न्यूनतम समर्थन कीमत सुनिश्चित करना। अब देखिए चौथी चीज हम लोग क्या देख रहे हैं कि जैसे कि कृषि उत्पादकों के लिए न्यूनतम समर्थन सुनिश्चित करना, यानी कि आपकी कृषि की कोई भी फसल है उसके लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य को घोषित करना। और ये जिम्मेदारी किसकी है बच्चों? सरकार की। अगर हम किसी फसल उत्पादन का न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित कर देंगे तो जिस हम उत्पादन की बात करते हैं, जिस हम प्रॉफिट के लिए हम बात कर रहे हैं, या जिस विपणन व्यवस्था की बात कर रहे हैं, उनको मजबूत करने में ये एक बहुत बड़ा हमें सहायक के रूप में हमारे सामने हमें बच्चों मिलेगा। तो तो इस चीज में आप देख चुके होंगे या देखेंगे ये सब चीजें ऐसी हैं जो बहुत बड़ा अपना रूप निभाती हैं। आगे देखते हैं, गह को देखते हैं। गह, भारतीय खाद्यान्न निगम द्वारा गेहूं और चावल के सुरक्षित भंडार की रख रखाव, यानी कि हमें यह देखना है जो हमारा भारतीय खाद्य निगम है वो क्या करता है, आपका गेहूं और चावल के हम क्या करते हैं, सुरक्षित भंडारों का रख रखाव करते हैं। क्या करते हैं, रख रखाव आपका बच्चों करते हैं। ठीक है, तो हमें इन सब माध्यमों पर ध्यान देना है कि अगर हमें अपनी बाजार व्यवस्था अच्छी करनी है तो उस बाजार व्यवस्था के लिए क्या होगा बच्चों, हमें जो हम उपाय पढ़ रहे हैं ये चार उपाय, ये हमें चारों उपाय अच्छे से सुनिश्चित करने होंगे। तो बच्चों हमें ये देखना है कि अगर हमें हमें कृषि विपणन व्यवस्था को देखना है तो हमें जो हमारी बाजार आधारित जो आपकी चीजें हैं या बाजार आधारित जो आपकी संरचना है, उन संरचनाओं को हमें अच्छे से समझने की आवश्यकता है। और हम उन चार पहलुओं को पढ़ रहे हैं, उपायों को पढ़ रहे हैं, जिसके माध्यम से हम विपणन व्यवस्था को बहुत अच्छा कर सकते हैं, उसको मजबूत कर सकते हैं। उसके बारे में हम लोग इस चैप्टर के माध्यम से आपका देख रहे थे। देखिए बच्चों, हमने दो ही पढ़ा, के और ग पढ़ा। अब आगे समय समाप्त हो रहा है इस लेक्चर का, जो इससे शेष आपका छूटा है ये हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में इसको आगे कंप्लीट कर लेंगे। क्लियर है बच्चों? तो मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि सभी बच्चे निरंतर अपना सारे इस विषय को बहुत अच्छे से अध्ययन कर रहे होंगे और साथ ही में अपना समय बहुत कीमती है जो आपका, उसका पूरा यूटिलाइजेशन आप लोग अपने सब्जेक्ट पर बच्चों कर रहे होंगे। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, क्योंकि हमारा समय समाप्त हो रहा है। बाकी इससे आगे का जो आपका चैप्टर बचा है हम उसको नेक्स्ट लेक्चर में अपना कंटिन्यू करेंगे। तो सभी बच्चे एक बार घर जाकर जरूर पढ़िए और मैं उम्मीद करता हूं कि आप अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से करेंगे। आज के लिए बच्चों बस इतना ही, बाकी आपको मिलते हैं जो भी हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसके अंतर्गत जहां से हमारा छूटा है वहां से आगे कंटिन्यू करेंगे। तो मुझसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।